तो आज कई शुड़ों में बात करेंगे कि नोटिस पीरिड के बाद कितने दिनों में सलिय आपके अकाउंट में आती है मतलब एक आखर आपने किसी कंपनी में जह नाल दिया है और अब नोटिस पीरिड सर्व हो गया है लाइस्ट वर्किंग रहिए इस तो चिरों में आपको सेली मिल जाती जो आप यूड होई होती है तो दोस्तों होता क्या है कि तो किसी रियूं को जोड मिल जाती है आप स्विच आपकी देज़ेती है जो लास्ट मंग की है वो आपकी सहली होल्ड कर देती है होल्ड इन असेंस कि वह बाद में पेड होता है जब भी पीअप डिड़क्शन की डेट होती है आपके काउन में एड करने के लिए करने का सिदह जो मत्ताफ है कि एक मेंने की सहली होल्ड होती है और रिलीज करी आपको 45 डेज के बाद 45 डेजिय कोई हौत हुआ है कंप्लीट हुआ उसके बाद 45 frontline होता है रिलीज करने का कई कंपणिस का करते हैं लेटर आपकी जितनी सेली हो लिटी वह भी उसी दिन वो सेम डे पर आपको प्रवाइड करते हैं इस कंपनी में रूल होता है कि अप्टू फॉर्टी फाइब जाने की माक्सिमम फॉर्टी फाइब डेज में आपको नोटिस पीड़ वाली साली आती है एजैगनेशन टाइम साली आपको 45 डेजिंग में आपको साली वो मिलती है कि आपका एक्स्पीरिंस लेटर जो होता है वह आपको कुछ दिन बाद ही मिल जाता है चाल नहीं हो सकता है तो आज की वीडियों में इतना इक वीडियो अच्छा लगा तो लाइक से रहन सब्सक्राइब जरू करें मेर